Hello students, welcome to this video. आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं अबाउट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो चलिए शुरू करते हैं। We are also familiar with the modes of reproduction that depend upon the involvement of two individuals before a new generation can be created. तो ये क्या कह रहा है, कुछ एक ऐसा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में भी हमें पता है जिसके अंदर दो इंडिविजुअल की आवश्यकता होती है एक नई जनरेशन स्टार्ट करने से पहले। Bulls alone can not produce new calf. तो जो बुल होता है वो एक नया काफ को अकेले जन्म नहीं दे सकता है। No nor can hens also produce new chicks. तो सिर्फ जो मुर्गियाँ होती है, सिर्फ हेंस जो होती है वो भी सिर्फ आपके नए जो मुर्गी के बच्चे को पैदा नहीं कर सकते अकेले। In such cases both sexes male and female are needed to produce new generation. In इन जैसे दोनों एग्जाम्पल के केस में मेल और फीमेल जो दोनों दो इसके अंदर इंडिविजुअल चाहिए, उसके बाद ही नई जनरेशन बनती है। What is the significance of this sexual mode of reproduction? तो जो Sexual Mode of Reproduction है इसका फ़ायदा क्या हो सकता है? Are there any limitations of asexual mode of reproduction which can be discussing above? तो क्या हमने जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिस्कस किया था उसके अंदर कुछ कमियां हैं? तो जो हमने पहले इसके बारे में जाना है सेक्सुअल के बारे में, उसमें कोई ना कोई कमियां होगी जिसके कारण आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको प्रेफरेंस देता है। तो चलिए इसी के बारे में एक क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। Why the sexual mode of reproduction, sexual mode of reproduction क्यों कर रहे हैं भाई? The creation of two new cells from one involves copying of DNA as well as cellular apparatus. तो हमने जाना है कि भाई जब भी रिप्रोडक्शन होता है या जब भी एक सेल से जब दो सेल बनते हैं यानी सेल डिवीजन होता है, तो उससे पहले जो आपका डीएनए होता है, डीएनए की एक और कॉपी बनती है, इसको हम कहते हैं डीएनए मल्टीप्लाई करता है, डीएनए रेप्लिकेशन बोलते हैं। तो जो, जो डीएनए भी मल्टीप्लाई करता है और जो भी सेल के अलग अलग कंपार्टमेंट्स होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, साइटोप्लाज्म हो गया, अलग अलग सेल ऑर्गेनलीज हो गए, हले हर एक की क्या है उसकी कॉपी होती है। The DNA copying mechanism as we have noted can not be absolutely accurate. तो हमने जैसे पहले पढ़ा है कि वे जो डीएनए कॉपी होता है वो मोस्टली हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता है। And the resultant errors are source of variation in population of organisms. तो जब भी एरर आते हैं, जब भी गलतियाँ होती हैं, तो उसके कारण जो पॉपुलेशन के अंदर वेरिएशंस आते हैं। Every individual organism cannot be protected by variation, but in a population variations are useful for ensuring the survival of species. तो जो हर एक जो इंडिविजुअल होता है वो वेरिएशन से बच नहीं सकता, उसके अंदर आती ही आती हैं। लेकिन यदि पॉपुलेशन की बात की जाए <clears throat> तो वेरिएशन के कारण क्या होता है, एक पर्टिकुलर स्पीसीज जो है वो अच्छी तरह से फिट हो जाती है अपने एनवायरनमेंट में। तो हम क्या कहेंगे उसको, वो वेरिएशन जो होते हैं क्या होते हैं, वो सर्वाइवल फिटनेस देती है। वेरिएशन हमेशा अच्छी नहीं होती है, वेरिएशन हार्मफुल भी होती है। It would therefore make sense if organisms came up with reproductive modes that allowed more and more variation to be generated. <clears throat> तो इसका मतलब ये है कि यदि कोई ऐसा कि ऑर्गेनिज्म ऐसा है जिसके अंदर की कोई ऐसा रिप्रोडक्शन हो जिसके अंदर की ज़्यादा वेरिएशन आ सके तो वो ही इसके अंदर प्रीफर किया जाएगा। देखिए, While DNA copying mechanism are not absolutely and 100% accurate, they are precise enough to make the generation of variations a fairly slow process. तो क्या होता है, जब डीएनए कॉपी होता है तो आपको पता है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है, तो उस दौरान जो गलतियाँ होती हैं उनके कारण वेरिएशन आती हैं अगली पीढ़ियों में। लेकिन ये बहुत स्लो प्रोसेस होता है, बहुत कम वेरिएशन आती हैं या वेरिएशन ना के बराबर आती हैं। If the DNA copying mechanism were uh, to be less accurate, many of the resultant DNA copies would not be able to work with cellular apparatus and would die. तो ये भी है कि यदि डीएनए मैकेनिज्म का जो प्रोसेस होता है वो ज़्यादा ही इनएक्यूरेट हो गया, ज़्यादा ही उसमें गलतियाँ होगी, तो वो जो अपना सेलुलर अपरेटस है, जो सेल के वो कंपोनेंट्स है, वो काम नहीं कर पाएँगे और जो वह वह डाई आउट कर जाएगा। So how can the process of making variants be speed up? तो मतलब ऐसा कौन सा प्रोसेस है जिसके अंदर वेरिएशन आने के जो फ्रीक्वेंसी है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा वेरिएशन आए उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है। Each new variation is made in a DNA copy that have already has variations accumulated from previous generation. तो मान लीजिए आप हैं, आपके पिछले जो पीढ़ी है उसमें भी वेरिएशंस आई हुई हैं, वो आपके अंदर हैं। अब जो आगे जो पीढ़ी आएंगी उसके अंदर भी वेरिएशन आएंगी। तो इसमें क्या होगा, जो डीएनए जो कॉपी होता है उसके अंदर वेरिएशन जो है वो एक्युमुलेट होती रहती हैं और वो पीढ़ियों से ही एक्युमुलेट हो रही हैं। दस two different individual in a population would have quite different patterns of accumulated variation. Thus, two different individuals in a population would have quite different patterns of accumulated variations. तो ये क्या कहना चाह रहा है कि भाई जो ऐसा नहीं है कि जो वेरिएशन है वो सिर्फ एक ही पीढ़ी में आते हैं, वेरिएशन शुरू से ही आपके एक्युमुलेट होती जा रही हैं। जैसे कि आप हैं और आपके जो पिछली पीढ़ियाँ थी उसके अंदर भी वेरिएशन थी, तो वो वेरिएशन एक्युमुलेट होकर आप में आ चुकी हैं। अब आपसे आगे जो पीढ़ी आएगी उसमें भी वो वेरिएशन पास होंगी और कुछ नई वेरिएशन भी उसमें ऐड होती जाएंगी, और ऐसे ही क्या ये प्रोसेस चलता रहता है और टाइम के साथ वेरिएशन अकुमुलेट इकट्ठी होती रहती है। Thus two different individuals in a population would have quite different patterns of accumulated variation. तो यदि हम बात करें कि दो ऐसे इंडिविजुअल जो एक पॉपुलेशन में है तो उसके अंदर बहुत सारी वेरिएशन अकुमुलेटेड है पहले से ही, जो उसके पिछले पीढ़ियों से उसके पास आई हुई हैं। Since all of these variations are in living individuals, it is assured that they do not have any really bad effects. तो मतलब क्या है, ये जो सभी जो वेरिएशंस है वो एक लिविंग इंडिविजुअल के अंदर, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर है जिसका कोई भी बैड इफेक्ट नहीं है और वो पॉपुलेशन के अंदर उसको फिट भी रख रहा है। Combining variation from two or more individuals would thus create new combination of variation.
देखिए ये क्या कहना चाह रहा है। अब मान लीजिए ये एक पर्सन है, इसके अंदर पहले से ही बहुत सारी वेरिएशन है, ये दूसरा पर्सन है, इसके अंदर भी पहले से बहुत सारी वेरिएशन है। तो यदि इन दोनों पर्सन को आपस में ही हमने लिंक कर दिया तो एक सेट वेरिएशंस का ये हो गया और दूसरा जो सेट है ये आपका ये हो गया। तो जब दोनों सेट आपस में मिक्स हो जाते हैं तो एक नया कॉम्बिनेशन बन जाता है वेरिएशन का, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और ज़्यादा वेरिएशन आने की। तो हमने क्या कर दिया, वेरिएशन को स्पीड अप कर दिया। और यही हो रहा है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, एक मेल पार्ट होता है, एक आपका फीमेल पार्ट है, तो दोनों जब आपस में ही उसके गैमेट्स फ्यूज होते हैं तो मतलब दो सेल्स आपस में मिक्स हो रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं तो उनका जेनेटिक मेकअप आपस में मिक्स हो रहा है, मैं मेकअप हो रहा है तो मतलब उनके दोनों के डीएनए आपस में मिक्स हो रहे हैं और उन डीएनए के अंदर पहले से ही बहुत ज़्यादा वेरिएशंस हैं। और जब जो अलग-अलग दोनों सेट आपके आएंगे वेरिएशंस के, तो जो नया कॉम्बिनेशन बनेगा यानी जो नया जो ऑफस्प्रिंग बनेगा उसके अंदर बहुत ज़्यादा चांस है और वेरिएशन आने के। Each combination would be novel since it would involve two different individuals. जो नया जो कॉम्बिनेशन रहेगा वेरिएशंस का वो बिल्कुल नया रहेगा, जो पहले कभी भी नहीं हुआ है, क्योंकि दोनों जो इंडिविजुअल्स हैं वो अलग हैं। The sexual mode of reproduction increase, uh, incorporates such a process of combining DNA from two different individuals during reproduction. जो, जो Sexual Mode of Reproduction इसका मेन काम ही यही है कि ये दो जो इंडिविजुअल्स हैं उनके डीएनए को मिक्स करने का काम करता है। जो दोनों जो इंडिविजुअल्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं, उनके अंदर अलग-अलग वेरिएशंस के सेट हैं, और जब दोनों इंडिविजुअल्स का डीएनए मिक्स होगा और उसके बाद जो नया जो आपका वेरिएशन जो आएंगी वो भी बहुत ज़्यादा होंगी, और जो नॉर्मल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होता है उससे काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन उस केस में आती है। But this creates a major difficulty, लेकिन इससे एक दिक्कत भी आती है। If each new generation is to be combined of DNA copies from two pre-existing individuals, then each new generation will end up having twice the amount of DNA that will previous generation had. तो मतलब क्या कह रहा है कि भाई मान लो कि कोई एक इंडिविजुअल है, उसके अंदर एक डीएनए है, और हमने क्या कहा नया इंडिविजुअल कैसे बनेगा यानी ऑफस्प्रिंग कैसे बनेगा, जब दो इंडिविजुअल्स का डीएनए आपस में मिक्स होगा तो मतलब क्या होगा, वो जो ऑफस्प्रिंग बन गया उसके अंदर तो डीएनए एक, एक पेरेंट का एक दूसरे पेरेंट का, तो डीएनए उसके अंदर दुगना हो गया है पेरेंट से। तो इस प्रोसेस को हमें रोकना है। इसको हम कैसे रोकते हैं अभी? This is likely to mess up with the control of cellular apparatus by DNA. How many ways can you think of the difficulty. मतलब क्या कह रहा है कि भाई मान लीजिए आपके पेरेंट के अंदर हम जानते हैं छियालीस क्रोमोजोम है, जो आपकी मदर पेरेंट है उसमें भी छियालीस क्रोमोजोम है, और जो उससे बच्चा होता है दोनों से उसके अंदर भी छियालीस ही आते हैं। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर छियालीस और छियालीस मिलाकर के ज़्यादा क्रोमोजोम आएंगे। तो ये जो प्रोसेस है कि 46 कैसे आएंगे, तो ये भी एक सेलुलर मैकेनिज्म होता है, एक स्पेशल टाइप का एक सेल डिवीजन होता है जिसको हम मियोसिस कहते हैं। उसके अंदर क्रोमोजोम नंबर हाफ हो जाते हैं। तो उसके अंदर जो गैमेट्स बनते हैं, मतलब जो सेल्स जो फ्यूज होंगे उसके अंदर तेईस क्रोमोजोम होते हैं, दोनों दोनों के तेईस क्रोमोजोम मिल करके छियालीस क्रोमोजोम बनते हैं।
We have seen earlier that organisms become more complex the specialization of tissue increase. तो हमने पहले देखा है कि जैसे जैसे आपकी स्पेशलाइजेशन बढ़ती जाती है तो वैसे जैसे मतलब स्पेशलाइजेशन हो गया, टिश्यूज़ की स्पेशलाइजेशन बढ़ चुकी है, वैसे वैसे आपकी बॉडी जो है वो कॉम्प्लेक्स होती जाती है। One solution that many multicellular organisms have found of the problem mentioned above is to have special lineage of cells in specialized organs in which only half number of chromosomes and half amount of DNA are compared to non-reproductive body cells. तो ये वही कहना चाह रहा है कि पूरे बॉडी के अंदर दो तरह के सेल्स होते हैं, एक होते हैं रिप्रोडक्टिव सेल्स और एक होते हैं नॉर्मल सेल्स। तो रिप्रोडक्टिव सेल्स को हम कहते हैं जर्म सेल्स और इसको हम कहते हैं सोमेटिक सेल्स। तो जर्म सेल्स जो होते हैं वो आके जा कर के आपके स्पेशल गैमेट्स बनाएंगे सिर्फ, जैसे कि स्पर्म बना दिया और एग बना दिया। और इसके अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम नंबर हाफ होता है, तेईस तेईस होते हैं। लेकिन इसके विपरीत जो नॉर्मल सेल्स होते हैं, ऐसे सेल्स जो कि रिप्रोडक्टिव सेल्स नहीं बनाएंगे, जो गैमेट्स नहीं बनाएंगे, उसके अंदर जो भी सेल डिवाइड करेगा वो छियालीस का ही वो करेगा। तो ये है आपके कि भाई जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक जर्म सेल्स, एक होते हैं सोमेटिक सेल्स। जर्म सेल्स आगे आगे जा कर के गैमेट्स बनाते हैं जिसके अंदर की क्रोमोसोम नंबर हाफ होता है। देखिए लिखा हुआ है this is achieved by the process of cell division called meiosis. तो मियोसिस क्या है कि स्पेशल टाइप का सेल डिवीजन है जो सिर्फ आपके जर्म सेल्स में होता है या ऐसे सेल्स में होता है जिनके अंदर क्रोमोसोम नंबर हमें हाफ करना है। तो क्रोमोसोम नंबर यदि हाफ करना है तो उस केस में मियोसिस ही आपका काम करता है। जैसे कि मान लीजिए ये कोई जर्म सेल है, इसके अंदर हम कहेंगे 46 क्रोमोसोम, तो इससे जब मियोसिस होगा तो एक मियोसिस के बाद चार सेल्स बनते हैं और हर एक के अंदर छः तेईस क्रोमोसोम मिलेंगे। तो मतलब क्रोमोसोम नंबर और डीएनए जो है वो आधा हो गया है। Thus when the germ cells from two individuals combined during sexual reproduction to form new individual, it results in re-establishment of the number of chromosomes and the DNA content in new generation. तो वही कह रहा है कि भाई मान लीजिए कोई फादर है, ये मदर है, ये फादर है आपका, ये मदर है। फादर का ये जर्म सेल है, ये मदर का जर्म सेल है। फादर के जर्म सेल के अंदर मियोसिस हुआ और ये आपका स्पर्म बन गया। स्पर्म के अंदर तेईस क्रोमोसोम है। ऐसे ही जो मदर है, मदर से के जर्म सेल के अंदर मियोसिस हुआ और उसके अंदर आपसे एग बन गया, तो एग में भी तेईस क्रोमोसोम है। अब दोनों आपस में जब फर्टिलाइज होंगे तब जर्म सेल जो दोनों गैमेट्स फ्यूज होंगे तो उसके बाद जाइगोट बन गया, उसके अंदर तेईस तो आए फादर से, तेईस आए मदर से, टोटल छियालीस हो गए। तो यही उसके पेरेंट में थे, तो टोटल छियालीस क्रोमोसोम नंबर भी पेरेंट जितना ही हो गया और आपका डीएनए जो कंटेंट है वो भी पेरेंट जितना ही हो गया।
If the zygote is to grow and develop into an in organism which has highly specialized tissue and organ, then it has to sufficient stores for energy for doing this. तो मतलब क्या कह रहा है, जाइगोट क्या है, सिंगल सेल। अब सिंगल सेल से हमें पूरा इंडिविजुअल बनाना है, जैसे कि एक सिंगल सेल से पूरा आदमी बनना है, एक ह्यूमन बीइंग बनना है। तो इसके लिए क्या होगा, अब उसको स्पेशलाइज्ड टिश्यूज ऑर्गन्स में बटना है। अब बटेगा तो उसके लिए क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए, एनर्जी के लिए बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन चाहिए जो उसके पास स्टोर होने चाहिए, स्टोर्ड एनर्जी होनी चाहिए। In very simple organisms it is seen that two germ cells are not very different from one another और मे बी सिमिलर। तो जो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो उस केस में क्या होता है, जर्म सेल जो मेल और फीमेल के जर्म सेल होते हैं वो ज़्यादा अलग नहीं होते हैं, दोनों दिखने में सेम ही होते हैं। But as the body design become more complex, लेकिन जैसे जैसे बॉडी डिज़ाइन कॉम्प्लेक्स होता जाता है तो जर्म सेल्स ऑल्सो स्पेशलाइज, तो जर्म सेल भी स्पेशलाइज हो जाते हैं। One germ cell is large and contains the food store while the other is smaller likely to be motile. तो क्या कह रहा है, जैसे जैसे बॉडी डिज़ाइन कॉम्प्लेक्स होता जाता है तो, तो जो मेल और फीमेल के जर्म सेल्स होते हैं वो उनकी वो, वो भी स्पेशलाइज होते हैं, उनके भी स्ट्रक्चर अलग अलग हो जाते हैं। जैसे कि मैं एक दोनों में से एक का जो जर्म सेल वो लार्ज रहेगा और उसके अंदर फूड मिलेगा, और जो दूसरा जर्म सेल वो स्मॉल रहेगा और उसके अंदर मोटाइल रहेगा, वो मूव कर सकता है। Conventionally the motile germ cell is called the male gamete and the male gamete and the germ cell containing the stored food is called the female gamete. तो ये कह रहा है कि जो मेल गैमेट, जैसे आपको पता है मेल गैमेट स्पर्म ह्यूमंस के केस में मोटाइल होता है और उसके अंदर स्मॉल साइज का होता है। लेकिन यदि हम बात करें फीमेल गैमेट की, तो फीमेल गैमेट के अंदर क्या होता है, वो जो वो क्या होता है, एक लार्ज साइज का होता है और उसके अंदर फूड स्टोर होता है। तो वो न्यूट्रिशन देने का काम जो है जाइगोट को वो एग करता है, और जो फर्टिलाइजेशन के टाइम जो मोटिलिटी जो मूव करेगा वो स्पर्म करेगा। We shall see in the next of few sections how the need to create two different types of gametes gives rise to different in male and female reproductive organs. तो हमने ये आगे के पोर्शन में जानेंगे कि भाई जो दो अलग-अलग तरह के जो गैमेट्स होते हैं, इनके साइज, साइज भी अलग है, शेप भी अलग है, इनका फंक्शन भी अलग है, तो इनके कारण जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी काफ़ी अलग-अलग बनते हैं। In some cases difference in the bodies of the male female organisms. क्या होता है, कुछ एक केसेस के अंदर तो मेल और फीमेल की जो बॉडी होती है उसके अंदर भी के उस जो डिफरेंसेस होने का कारण भी यही है कि भी उसके अंदर जो गैमेट होते हैं वो अलग-अलग हैं, उनका डिज़ाइन अलग है, उनका काम अलग है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे sexual reproduction in flowering plants.